दिवाली 2017 अस्थमा के मरीज बरतें ये साफधानी वरना पढ़ सकते हैं बीमार दिवाली आने वाली है और त्योहार के वक्त खुद का ख्याल रखना बहुत जरूरी होता है खास और पर अगर आप अस्थमा के मरीज हैं तो त्योहार पर आपको रोल से ज्यादा अपना ख्याल रखने की जरूरत है क्योंकि त्योहार पर आपकी थोड़ी सी लापरवाही आपको बीमार कर सकती है हम आपको बताते हैं इस दिवाली पर कैसे रखें खुद का ख्याल एक अगर आप अस्थमा के मरीज हैं तो ज्यादा दूए और उन जगों पर जाने से बच्चे जहां पर पटाखे ज्यादा जलाए डा रहे हो और अगर आप जाना भी चाहत हैं तो अपने चेहरे पर मास्क लगा कर यारमाल ढख कर जाएं जिससे धूआ आपकी सांस अंदर ना जाए दो दिन में चार से छबार खाना खाएं लेकिन खाना घर का बना ही हो इससे आप स्वस्त महसूस करेंगे तीन समय पर दवा लेना ना भूले वरना आपका स्वास्त बेगर सकता है और ट्रेवलिंग के वक्त हमेशा अपने पास इन्हीलर रखें चार पूरा दिन अपने पास गुनगुने पानी की एक बोटल रखे इससे आपके शरीर से प्रदूशक तत्व को साफ करने में मदद मिलेगी पांच सपाच है दिवाली के दिन सिग्रेट और शराब पीने से बचें अस्थमा के मरीज के लिए ये बेहत खतरनाक है और दिवाली पर ये आपके शरीर के लिए और ज्यादा खतरनाक हो जाता है अस्थमा को काबू में रखना है तो माने ये टिप्स हेल्थ टिप्स ऑफिस में इंदार फूर्ट को खाने से बचें बढ़ता है वजन